नमस्कार स्वागते आप सभी का मैं हूँ आपके साथ आस्था कोशिक और लेकर चुनाव एक्स्प्रेस हम पहुत चुके हैं मध्य प्रदेश के नरसिंगपुर में भगवान नरसिंग की भूमी नर्मदा किनारे बसा है नरसिंगपुर जहां पर होने जा रही है बड़ी पर पूर्ण बात ये है कि भगवान नरसिंग की ये भूमी जहां का तालुक महांदाशने कोशों से भी रहा है महाश्री महेश योगी से भी रहा है लेकिन इस वक्त सियासी समर गर्माया हुआ है दोजार तेश में क्या सियासत के समिकरन बन लेंगे या फिर जनता बाजी पूचे जाएंगे सवाल आप लोगे के करकर अपना हाथ उठाईएगा और आपके सामने ये सबी लोग है जो वोट मांगने के लिए आपके घरों में पहुंच रहे हैं उनसे सवाल जवाब का सिलसला शुरू करेंगे लेकिन सबसे पहले आपका तारुप करा देते हैं हमा जालम सिंग पटेल होंगे बीजेपी विधायक नरս सिंगपूर से जो की किंदरी नंत्री प्रैलाद पटेल के भाई भी है और इसमार खुद प्रैलाद पटेल जो है वो नरसिंगपूर के ही एक विधान सबहा से ताल ठोक रहे हैं तो चलिए सबसे पहले जन्ता का मांज जनता का सवाल हाथ उठाई है किसे पूछना है सवाल या कोई कुछ कहना चाहता है नर्सिंग पूर्ड की जनता कुछ कहना चाहती है चलिए क्या नाम है सर आपका और आपके उम्र देखकर लगता है यह कौन सा चुनाव है आपने बहुत से चुनाव देख रहा हूँ अब भाजपा से तालुक रखने या आप सपोर्टर हैं इसलिए आपने ये पहना हुआ है भारती जनता पार्टी का सपोर्टर है तो यह बताइए यहाँ पर चर्चा सबसे ज़्यादा है कि तीन बार की आंटी इंकमपेंजी है य नहीं नहीं है यहाँ पर रोड की नियमार्ट प्रधान मंती पहले इंद्रा गांदी के नाम से दो या तीन दिये जाते थे इस कडेली नेगमें पचीश सो मकान बनाए गए यहाँ पर 55,000 से जादा सोचालय बनाई गई यहां पर तमाम सड़कें बनाई गई है यहां नल जल की योजना पूरी लागू की गई है यह आप लाडली बेहनों के लिए योजना दी गई है सब से पहले अपने नाम बताई क्या मरे की तरब देखिए और बहुत सारी महिला हैं यहाँ पर है मैडम आप कुछ कहना चाहेंगे लाडली लक्ष्मी योजना लाडली बहना योजना क्या लग रहा है इस वार यह कितना काम कर पाएंगी बीजेपी के पक्ष में सबसे पहले अपने नाम बताईए क्यामरे की तरफ देखिए अच्छा आप बीजेपी से ही हैं बताईए क्या चमतकार कर दिया आप लोगों लेकि आए और बहनों को दे भी रहे और बहने इसका दाव उठा रही है और इतने मकान सब चीजे महिला यहां की जनता बहुत खुश है उसकिस से चली महिला बहुत खुश है जनता बहुत खुश है यह दावा बीजेपी कर रही है लेकिन चली अब हम रुप करेंगे हमारे साथ निर्दली प्रत्याशी है जो इस बार चुनावी मैदान में आप जानते ना कितने बड़े चेहरों पर दाम या बीजेपी ने खेला है उमीदवार हैं और मैं तो गोटेगाउं से निर्दली प्रत्याशी के आप क्या सोचकर मैदान में आएं कितना कड़ा मुकाबला देख पाएंगे लोग तो बस यही जानते हैं मध्यप्रदेश में बस दो ही पार्टी है जिनके आप मुकाबला एक बीजेपी दूसरी कॉं रही है यह चुनाव में मेरे को कौन है आपके वोटर मुझे बताइए उन्होंने तो कह दिया महिला हैं बीजेपी को वोट देंगी एक बुजर्ग थे हमारे बीच में उन्होंने कहा मैंने तो कितने चुनाव देख लिए लेकिन जो बीजेपी ने किया वो किसी ने नहीं क आपको वोटर कौन है जो इनके वोटर है वो भी मेरे वोटर है कैसे कह रहे हैं आपके विश्वास के साथ चुनाओ लड़ रहा हूं ना उन्होंने आस्वासन दिया है आपको बताएगा कि मेरे साथ कौन सा बोटर है और कौन सा बोटर नहीं है अच्छा क्या वादा आपने किया है मैनिफेस्टो होता है ना सबका एक आपने देखा है कॉंग्रेस किस तरह के वादे कर रही है कौन से मुद्दे उठा रही है बीजेपी कौन सी उजनाई चला रही है आप क्या करें देखिए ऐसा है यह हमारा नर्सिंग पुर्जिला कृसी बाहुल छेतर है यहाँ पर किसानों के लिए बहुत कुछ किया जा सकता है जैसे नर्सिंग पुर्जिले में जो सुगर फैक्टरीज है वो निजी मालिकों की है हमारे कॉंसेट में है कि हम अपने कोटे गाउं में एक सुगर मिल जो कौपलेटी सुसाइटी की होगी जिसको किसानों का सीधा लाब कौपलेटी के माज्यम से मिलेगा तो आपकी सानों का मुद्दा उठाएंगे और इस बीच हमारे साथ जालम सिंग पटेल जी आ गए है माफ कीजे बंटी सालूजा जी बीजेपी का पक्ष रखने के लिए जोरदार तालिया आपके लिए हो जाए तो बंटी जी यहाँ पर बात चल रही है अब हमने जनता से भी बात की और निर्दली प्रत्याशी से बात की उनका ये कहना है कि बीजेपी अब जाने वाली है कॉंग्रिस की सरकार आने वाली है बड़े-बड़े वादे किये जा रहे है राम मंदिर का जिक्र किया जा रहा है रावन अही रावन सबकी एंट्री हो चुए है 2008 में हमें फिर बहुमत मिला और हमारी बहुमत लेकिन इसी को लोग कह रहे है कि ये जो तीन बार की आंटी इंकम्बेंसी है है आप तो इंकार कर रहे है लेकिन इसको कॉंग्रेस बड़ी वज़य मान रही है देखिए मैं आपको बताऊंगा कि इंकम्बेंसी है मगर एंटी नहीं है प्रो इंकम्बेंसी है हम हमेशा जो चुनाओ लड़ते है प्रो इंकम्बेंसी के आदार पर लड़ते है 2003 के बाद 2008 का चुनाओ लड़े हम विकास के आदार पर काम के आदार पर लड़े 2013 में फिर हम चुनाओ लड़े तो काम के आदार पर विकास के आदार पर चुनाओ लड़े 2023 में भी हम विकास किया जो हमने काम किये हैं आज आपने देखा कि 2018 और 2023 के बीच में दो साल का करोना काल कितना इत्राही आई एक पूरे देश ने जो सहा है उसमें हम कितने अच्छे से और किस तरीके से उस तरही को हम निकल पाए उस राष्टी आपदा से हम निकल पाए उसके बाद हमने पर जो हमें तीन साल मिले हैं देड़ साल तो सबसाल तो जो सरकार चलती गई तबातला उद्द्योग चलता गया उसके बाद हमें दो साल लग गए इस तबाही से निकलने के लिए जो आपदा आई थी उसके बाद चलिए बहुत सारे काम आपने गिनवाए मैं और विस्तार से जानूंगी लेकिन जनता हो स पूछना चाहती है हाथ उठाईए चलिए मैलाओं से शुरुवात कर लेते हैं ये कैमरे की तरफ देखकर बोलिएगा क्या नाम है मैडम आपका नर्मदा सिंग मैं कॉंग्रेस के जो हमारे बीच में आये हैं उनका नाम मुझे नहीं पता है मैरा उन से प्रश्ण है कि आपने किया क्या है अभी तक आपकी पार्टी ने चाए हमारे आपने गरीबिँ हटाऊ का नारा दिया तो भारती जनता पार्टी ने गरीबी हटाई चाहे वो प्रिधान मंत्री ओजना के माध्यम से हो उन्हें मकान दिया चाहे फिरी रासन बाट कर दिया हो तो सारे काम जो है भारती जनता पार्टी ने किये और आपने सिर्फ नारे दिये हैं मलब बादे तो किये हैं पर उन्तु पूरा मैं दूंगे आपको कौन सा नारा आप कह रहे हैं कि नारा दिया है काम ने कि गरीब हटाओ का नारा दिया परन्तु भारते जनता पार्टी ने गरीब हटाई इन्हों ने नारा दिया कि हम अधोरचना ठीक करेंगे परन्तु आपने दो हजातीन के पूर ऐसा लगता है कि ईसा पूर्वी की बात कर रहे हैं और ईसाफ पूर्वी के बात की बात कर ठीक है ठीक है आप बैठे लिए प्रजमौन जी हमारे बेच में कांग्रेस का पक्ष रखने के लिए आपने जनता के सवाल सुने अब उसका जवाब मैडम ने अभी बड़ा अच्छा सवाल किया कि कांग्रेस ने गरीवी हटाओ को नारा दिया और उसके बाद कुछ नहीं किया सतर सालों में कितने करोड़ लोगों को गरीवी रेखा से बाहर निकाला है जिस देश में सुली भी नहीं मनती थी उसमें प्लैन और सारे चीज़ों का निर्माड कांगरेस ने करवाया है आई आई टी, आई आई एम, सारे रक्षा संस्तान, सारे ओद्यों के संस्तान, पूरे देश को विकास के पत पर लेके आईए कांग्रेश लेकिन ये तो भूत काल की बात रही, हम 2023 में हैं, थोड़ा व्यवारिक होकर बात करें तो अब आप बताईए आगे के लिए गरीबी कल्याण के लिए अनेक योजनाओं की घोस्रा हमाई गोस्रा पतर में की गई है अभी आप कौन से मुद्दे खड़े कर रहे हैं बीज़पी सरकार के अभी पंदरा सो रुपे महने हर महला को, हर एक महला को इन्होंने केवल एक महला को पंदरा सो रुपे दिया परिवार का, हम परिवार की हर महला के लिए 15 रुपे हर महीने दियेंगे और हर नोज़ोण के लिए रोजगार की होस्रा है हमारे तरफ से, हर स्कूल में पढ़ेनी लोग लुबावन वादे सब तरफ से हैं और जनता के बीच में से जरा शोर काफी तेज हुआ है कुछ पूछना चाहते हैं आप आप बोल चुके हैं ठीक है आप आईए आगे आजाई भाई सब आप आईए दर आईए क्या नाम है आपका सिधार जी किस से सवाल है और क्या पत्याशी भी मौजूद और वरिष्ट पत्रगार भी मौजूद आप सब अधीतियों का स्वागत है मैं मेरा सवाल इनसे ये है चारों से कि लाडली वहना योजना जो सिवराज सींच चोहान ने आखरी में चौका मारा उसके पहले योजना थी नो डाउट पहले भी थी ल स्ट्रोक का सामना बाकी पाटियां कैसे करेंगी ठीक है ये पूछले हमारे बीच में बताइए इसको मास्टर स्ट्रोक बोला जा रहा है और कहा जा रहा है कि इसका कोई तोड है क्या आपके पास हमारे भाई पत्रकार हैं सिद्दार्द विर्च्पुरिया जी उनका सवाल सवाल बेसिक रूप से जाइज है लेकिन हमने पहले से घोस्रा कर रखी कि हर महला को पंदरा सो रुपे हर महने दिया जाएगा इन्होंने परिवार की एक महला के लिए पंदरा सो रुपे देना चालू किया है हम हर महला के लिए पंदरा सो रुपे देंगे मतलब एक वह 21 वर्से लेके हर महिला को चाहिए परिवार में 3 बेटियां हैं बहुए हैं यदि 7 भी 60 वर्से कम है तो अगर 60 वर्से अधिक है तो उन्हें व्रद्दावस्ता पैंसरण हर परिवार में 5-5-6-6 पैंसरण आपका ये कहना है कि किसी ना किसी योजना के माध्यम से पहले से ही परिवार में हर महला की पेंशन या कोई किसी तरह का फंड ये निदी है। ये भारती जंता पार्टी का प्रोपागेंडा है। हैनिकों के दिल सीमाओ पर जोड से धड़कते हैं, अबम की आवाजों से कान नहीं ड़ते हैं, हर महीला आपने बोला कि सिर्फ देड़ करोड महीलाओं के लिए हमने सुरक्षा दिये। अच्छा ठीक है, बता दीजे उनको। अधिरिक सुरक्षा का भी जिक्र उन्हों ने कर दिया। अभी ओचेन में उस बच्ची के साथ जो हुआ, कौन अपने मुझे देखा पाएगा, जो मणीपुर में हो रहा है, महला, महला, महला को क्या किया जा रहा है मणीपुर में, आपने समने वीडियो देखा है, उसके बाद मेला से एक्षेगी बात आपने से कर सकते हैं, आज कुछला जायेगा, आप इस तेंगा वाज को कुछला नहीं जाता, तो 70 साल देख आजा नहीं होता, बेस्वे संबिधान के खिलाप किया होता तो 50 अबिधान आटकोबाद के खिलाप नहीं किया होता तो 15 अशल नहीं हो आता अटकान बनात की दैनर पर फेलत चूह आता क्या समस्या है ये पूछे सवाल शे चरौह कि देश आजाद हुए 70 साल के उपर हो गए अपना सवाल पूछे शेटर सवाल है 18 साल से भारती जंता पार्टी की सरकार मद्ध प्रदेश में काविज है तो पहला तो सत्ता पश्च के लोगों को सिर्फ सुनना चाहिए मेरा हाँ जुड़ को उनके प्राथ ना है सवाल पूछे सर सवाल पूछे सवाल पूछे सबसे पहले नर्दी पर विधान सवा छेत्पी बात कर हुआ जिले में तो यहां पर सिबिल कोट नहीं है कई बार मुख्ध मंतरी जी गोशना कर गए फिर बात आई जगह की तो पराला गंला मंडी करेली में खाली पली है करोणो कि उसके में जाजात बिलनेग भवन और गोधां यह सारी सवाल मैं ले कर जाते हूं बीजयपी के पास बताए वो कह रहे हैं कि सिफिल कोट की गोशना की ती मगर जगह की समस्या को ले कर सिबिल कोट की स्थाबना नहीं हो पाई है और हम बादा करते हैं आप से के सिफिल को सबसे पहले आपको धन्रवाद जनता के मुद्डों की बात करें तो दोनों ही पार्टीः जो है मुपत्की रेव्लियां के सब्जवाग जनता को दिखा रही है जिसके आदार पर वाय बोट मांग रही है मूलवाद यदि आप अपना बात करें इस करेली सेहर की तो 43 साल पहले करेली तैसील बनी, इन 43 सालों में 22 साल कांग्रेस का सासन रहा, उसके बाद अभी कई साल पटवा जी के सासन को जोड़ जाएं, तो मैं बता रहा हूँ वो ही आपको, पिछले 43 सालों पहले करेली को तैसील बनाया गया, उसके बाद यह एकलोती मेरे ख्याल से एसील होगी, पूरे प्रदेश में, जहां पर एक भी सरकारी कालेज नहीं है, सिबल कोर्ट नहीं है, आई टी आई नहीं है, इसके अलावा, यह बाते जाएंगी बीज़पी के पास, लेकिन उससे पहले हमारे बीच में कवी भी हैं, कहते हैं कि जब कवी बोलता है, तो वो किसी को नहीं बख्षता, उसके पंक्तिया, उसके सवाल, उसके शब्द हर किसी को भेथते हैं, सर क्या नामे आप, विरनाव गुरु सक्सेना सांड नर सिंग पूरी, सांड नर सिंग पूरी, अरे नाम तो आपने बड़ा भयावे रख दिया, मैं मेरी गुजारिश है आप उसका क्या अंकलन है? जनता की तरफ से बताएं तरफ से बताएं। दिल से बोलींगर कोई से डर पयती हैं, हम हैं मतलब क्या होता है, सान पर बहुत से छूटते हैं कि तरसूर लग जाता है तो लो घौशेद हो जाते हैं अपन पर कोई तिरसूर लगाना रलई चलिए वर दिया किसे को भेदळ रहे मैं नहीं मैं बहल स्टाव्य यह कहना चाहिता हूं जनता की तरप से अपने कि ऊपर कौन खरा कौन खोटा क्यामरा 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 क् सीदी तो कहने चलनी ले हां ताटा चालना जरूरी है माता पिता के समान जनता है तंत्रहे तू बच्चों जैसा संभिधान पालना जरूरी है कोई पार्टी बार्टी नहीं हूँ आप बार्टी हैं जनता तो समय बच्चों जैसा पालना जरूर्टी बनाने को गीली मिट्टी सामने है समय साचे में उसे ढालना जरूरी है और सत्रह नुवंबर को सारी काम छोड़कर मतदान ही तू बोट ढालना जरूरी है मेरी रिक्वेस्ट है आप सीट पर जाएए मैं दुबारा आपके पास लौटूंगी हमारे बीच में एक और युवा कमी आईए युवाओं की आवाज भी सुनाते हैं आईए मेरे साथ बताईए दोनों पार्टी के मैनिफेस्टो यहाँ पे कॉंपेटिशन है जड़ी लगाने का हमने इसको दिया हमने मैलाओं को दिया हमने पर मन्त इतनी इंकम फिक्स कर दी मैलाओं के बाहने से युजनाओं के बाहने से कोई कहरा नहगाई है बेरोजगारी आप क्या कोई इस पारे अच्छा है कोई उस पारे अच्छा है और बहस इस बात की है कोने अब की बारे अच्छा है और चुनाओी युट में सबको यही साबित है करना बस कि अपना कमल अच्छा है कि अपना नाथ अच्छा है चलिए जोरदार तालिया इनके लिए जोरदार तालिया तो चलिए ये तो रही कवियों की बात अब बताईए कोई कह रहा है कि सम्मिधान को बच्चों की तरह समालना जरूरी है तो किसी ने पूछ लिए बताईए कमल अच्छा है कि कमल नात अच्छा है जहां तक कमल नात अ पढ़ रही है कि इन कांग्रेसी मित्रों को मद्द प्रदेश की माटी में जन्मा मद्द प्रदेश में जन्मा एक नेता नहीं बिना जिसको ये प्रदेश अद्रश बनाए मैं उन्हें से राजनीती में आने का उद्देश केवल अपने उद्द्योगों की रक्षा करना अप इनके पास कोई नेता नहीं केवल पैसे के दंपे कांग्रेस को मत्वर्देस कांग्रेस को शिक्मी लिया आपने सवाल उठाया अब जवाब भारती जनता पारटी के मित्र एक तरह ये बात करते हैं कि नरिंद मुदी को जन्मत मिला कमल नाज जी कोई डंडे की दंपे संसद में पहुंचते रहा है अभी तक क्या आपके खुद नेता जो विदान सावा से आज लड़ा बात की है आपने जिस तरह के चुनवाया के चुनाउ जंबल और बहुबल के आधार वालते चुनाउ पी ते ли गजनता है को हमें के वाली पाहन के और अगलते कि लोग हैं एते लोग ओपुआल से संस्जाल का खुद कर रहे थे जो यहां से बिदान सब चुना उड़ा रहे थे वो भी विद्विजा के चुना उहार चुके हैं यह जब नर्सिंपुर के मूलेवास की होने के बाद इतनी चार चेत्रों से लोग सब चुना उलड़ने जाना क्यों पड़ा इस प्रकार की बाते करके जिनका उसके बाद जन्ता के सब्सक्राइब जिनकी अभी युवाओं की चित्री हुमार उससे ज्यादा ज्यादा समय के चेंडरीमन की रहे थे हैं प्रदेश की जन्ता का अपमान है किसे सवाले आपकी सरकार पंदा माईने थी आपने और रोजगार के लिए क्या काम किये क्या काम किया आप बता दिए चलिए कंग्रिस महंगाई की बात करती है तो युवा नहीं पूछ दिया बताइए पंदरा महीने तक चार्ज आपके पास में था आपने क्या जिवाब देने दीजिए उनकार बोले नहीं देना तो फिर आपको क्या है काम आपको माइक कमला ची ने पिरोजगार के लिए बिरोजगार के लिए रोजगार के लिए रोजगार के लिए अलेक वर्तियों की गोषण की जो भर्तिया होने जा रही थी उसकी के टायम दन्बल से इनने सरकाग रादी उनकी पात साल होता है तो आप ममान को रोजगार की सवाल के हर सवाल का जवाब देने से यार दे जो अपने बचन लेके आती है बचन पूरे किया अपने विधायकों को कांग्रेश ने कहा कि हमने बेरोजगारी भत्ते का अंतजाम किया अब आप बताईए रोजगार के मुद्धे पे हमारे आदानी मुक्मंत्री जी सीखो कमाव योजना लेके आए हैं इसकी अंतर पटवारी घुटाला कर दिया रोजगार के नाम पे प पटवारी की भरती कर दी और उसके पाथ कोड़ने रोग लगा दी उन पर पंदर चलिए मैं आप दोरों को रोकना चाहूंगी मेरे पास लास्ट दो मिनट का समय बचाए उसमें जितने जादा सवाल हो जाए जितनी जादा बात हो पाई नर्सिंग पुर की उतना बेतर क्य दी आती थी वह भी आदिवास को दिया जाती थी पच्पन कुटी नहीं है और भाजपास सासन में आदिवास को ढूर्णूर के कुटी दी जा रही है एक ना वचे और पहला जी की बात करते हैं कि वह हार गए तो पहला जी कमलनाच जी से पूचना कि अगर चंद बारा इनर थे बात की घंद में अधिवासी को दिए अधिवासी लगातार कांग्रेस के सांत में हैं 70 साल से हमने उनके विकास के लिए अनेक योजनाय और अनेक योजनाय बनाकर अशो क्रैनन कियाгор्या में वन और क्यण छो क्या निभ करया ने पूछ रहे हैं इन्होंने जब 15 मेने की सरकार दीर संबल कार्ड बंद करवाई तीर दर्सन योजना बंद करवाई अब ये कोई बंद ने करवाई तीर दर्सन योजना आज भी चालू है जूट बोलना इनका सिगूपा है जूट बोलना इनका सिगूपा है मैने में सारी योजना बंद कर दीगे इनके वदान सबाव उमीदवार मैने में एक दिन काम करने की बात करते हैं चलिए और इस बीच में हमारे साथ नर्सिंग पूर विदायक पर पहुंच चुके हैं केंद्रिय मंत्री प्रेलास पटेल के बाई यह बहुत स्वागत है आपका न्यूज इंतजार तो हम कर रहे थे कि आप शो में आये शो खत्मुआ लेकिन फिर भी आप आए लेकिन मैं चाती हूँ जाते जाते जनता को आप बता करके जाए इस सवाल का जवाब मांग रहे हैं कि केंद्रिय मंत्री को विदान सभा का चुनाव लडाना क्या बीजेपी दिक्कत हो रही है क्या यह क्या रणनीती है और पात साल का रिपोर्ट कार्ड आप कैसे रखेंगे जनता के सब्सक्राइब करता हूं कि यह भाटी जनता पार्टी ने आठ लोग सबस्ट आओं उनको चाल लोग सबस्ट शेसे चुनाव ड़ाए और इस वारूं को भारती जनता पार्टी के बिधान सभा का पहली वारूं को पित्याशी बनाया है और मैं समंद भारजापा हम भूमकाएं बनाती रहती देती रहती है और जहां तक बिधानसवा में विकास के कारी है तो मैं कहता हूँ एक खरब बत्ती शरब 45 करोड 42 लाग 15 हजार के काम हमारे बिधानसवा छेत्र में हुए हैं और जुतने हमारे काम हुए हैं अब ये बताईए कि महलाओं के लिए लाडली लक्ष्मी योजना और लाडली बहना योजना महला रिजर्वेशन बेले बड़ा दाव बीज़ेपी महलाओं को लेकर चल रही है लेकिन कॉंग्रेस वहां पर भी OBC का मुद्दा कर रही है मेरा माना है कि जो कांग्रेस इंडी बनाया है गठवंदन है और आप समने देख़ए बिहार के जो मुखमंतरी है उतनी उन्हें कितनी भद्दी उगंदी टिप्री पिदान सभा के अंदर की है जिसकी हम निंदा भी उसको तो ऐसा है कि जो उन्हें बात करी है वो बहुत न कि जादे से हम कहते हैं गोरीशंकर कहते हैं या आजादी में भी हम दिर्गावति जी की बात करें लच्छी वाइज जी की बात करें तो यह हमारा महिला परदान इस सो बिवक्ता हमारी है देश की है आपने सीता जी का नाम लिया तो राम मंदिर का भी जिक्र हो रहा है लेकिन कॉंग्रेस कह रही है कि आपने राजनीती की करण किया राम के नाम पर वोट मांगे मंदिर तो सुप्रिम कोट के कहने से बना 500 साल तक एक आंदूलन चला और इन 500 साल की अगर बात कर 55 साल तक तो कांगे कि सरकार नहीं वो मंतर पहले भी बन सकता था मगर देश के प्रधानमंदी सम्मा इनर्मोदी जी और आज हमारे जिले में और इस बिदान सवा में योगी जी आए उनका मैं हिदर से स्वागत बंदने भी जनकत उनको प्रणाम करता हूं कि 22 जन्मरी को राम लला वहां बराज़िमान हो जाएंगे वो टेंटर में थे चोटी गोटी घंड़ना बड़ी एक हमारे जो हम लोग वाट है कभी जो इसके पहले और अब जाते जाते मैं चाहूंगी कि आप दो बातें बताईए कि बीज़ेपी को वोट क्यों दे जनता फिर हमें डिबेट क्लोस करनी है बीज़ेपी को इसलिए बोट देना है कि अन्तोदाय का हमारा विचार है बिना भेदभाव के प्रतेक व्यक्ति को जाब भाजबा को हो कांग्रेस का हो किसी दल का हो किसी जाती का हो सब को हमने लाप दिया बिना भेदभाव किया जी अलतर बहुत शुब कामना है आप सभी को आने वाले चुनाव के लिए और बहुत धन्यवाद आप न्यूज़े टीम के मंच पर आए तो आज चुनाव एक्सप्रेस में बस इतना ही जनता ने अपने मुद्दे रख दिये हैं अपनी बात कह दिये हैं जनता जनारदन सरवोच है और वो ही फैसला करेगी सभी उन्मेदवारों की किस्मत में क्या लिखेगी जनता के हाथ में हैं तो आज चुनाव एक्सप्रेस में इतना ही कल मुलाकात होगी रात 8 बजे चिंदवारा से पहुचे की चुनाव एक्सप्रेस आप भी आईए और इस मंच से अपनी बात रखिए बहुत धन्यवाद